नहीं नहीं, ये एकदम गोपनीय होना चाहिए, अंतिम समय पे निर्णय लेना चाहिए और उनको तो वोट गिराने के रोज पता चलना चाहिए ना किन किन के साथ जाना है। और आप देखिएगा, आपको माहौल पच्चीस जुलाई के बाद आपको दिखने लगेगा हम किस ओर चल रहे हैं। ठीक है, जी।
25 जुलाई।
डिसीजन
कितने सीटों पर आप फिलहाल अभी कर रहे हैं
तैयारी? संगठन है, पार्टी है, पूरे bihar राज्य के जितने भी सीट है उस पर तैयारी कर रहे हैं। जो झारखंड में हर सीट पे तैयारी कर रहे हैं, और उत्तर प्रदेश में हर सीट पे तैयारी कर रहे हैं। हमारे चाहने वाला भारत में जहाँ पे भी होगा वो उसको हम चाहेंगे वो हमारे साथ रहे, हमारे मिशन के साथ, हमारे विचार के साथ वो चले। तो हम तैयारी, हम लोकसभा है तो पूरे देश की बात है, तो देश लेवल पे हम लोग काम करेंगे।
नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. इस वक्त बात करने के लिए हमारे साथ वीआईपी पार्टी के सुप्रीमो मुकेश सहनी है। bihar में जाति आधारित जनगणना हो रही है, अरसे से मांग करते रहे हैं, आप खुश हैं जो हो रहा है?
नहीं, निश्चित तौर पे जो मांग हम लोग कर रहे हैं वो काम अगर राज्य सरकार कर रही है तो खुशी की बात है और अच्छा पहल है, खास करके bihar के गरीब जनता, पिछड़ा समाज के लिए, क्योंकि उसका हकमारी हो रहा है। और मैं मानता हूं कि एक जाति का जनगणना होने से एक संतुलन बनेगा। सरकार को कोई भी चीज़ किसी को बांटने से पहले सोचेंगे कि भाई उनको हम क्या दें। आज जैसे आज हम अति पिछड़ा में बड़ी संख्या है लेकिन आरक्षण बहुत कम है, तो आज जनसंख्या बढ़ गया, कहाँ हम उस समय में हमारा अठारह परसेंट था, आज भी वहीं पे है, और कई जाति जुड़ गया, छियानवे से लेकर अभी एक सौ अट्ठाईस जाति पे पहुंच गया। तो बहुत सारा बदलाव हो रहा है, लेकिन संख्या पे, आरक्षण पे नहीं होता। तो ये सारी चीज़ होने से स्पष्ट हो जाएगा किसकी कितनी संख्या है, आरक्षण उसी पैटर्न पे दिया जाएगा कि भाई जिसकी संख्या है हंड्रेड परसेंट आरक्षण को किस तरीके से मूव करना है। तो ये राज्य के लिए अच्छा है और मैं तो कहूँगा भारत सरकार को इस पर पहल करके पूरे देश में कराना चाहिए। नहीं करा रहे तो हर साल सरकार को आगे निकलना चाहिए और ये काम करना चाहिए ताकि उनको अपनी पॉलिसी के लिए काम हो। हो सकता है जनता के बीच में सार्वजनिक ना करे, लेकिन कम से कम आपके पास अपना आंकड़ा होना चाहिए। सरकार अगर आप चला रहे हैं तो सरकार के पास लेखा जोखा होना चाहिए, आपके ट्रेजरी में कितना पैसा है, कहाँ जा रहा है। जरूरी नहीं है कि जनता को बताइए, लेकिन आपके पास जब सब चीज़ रहेगा हिसाब किताब तो एक अच्छे पॉलिसी बना सकते हैं।
लेकिन लेकिन अगर लेकिन अगर केंद्र सरकार जाति आधारित जनगणना पूरे देश में करवाती है, जनता को बताती ही नहीं है, तो क्या फ़ायदा हो सकता है इसका? आप बोले पॉलिसी मेकिंग में।
और सरकार अगर सक्षम है, सरकार ईमानदार है, तो नहीं भी बताए तो भी चलेगा। सरकार को एक्चुअली पॉलिसी बनाना है। आज देश में सेना हमारा कितना है, भले जनता को नहीं पता है, लेकिन सरकार कह रहा है हम मजबूत हैं, हम मान रहे हैं, और सरकार उसी के तहत पॉलिसी बना रहे हैं। ठीक है, तो उसी तरीके से अगर हम देश में अगर जनगणना हो, विभागीय मंत्री को पता होना चाहिए, राज्य सरकार को पता होना चाहिए किस विषय पे हमको कितना खर्चा करना चाहिए, क्या यहाँ पे दस परसेंट ये राज्य में जिला में ज़्यादा विकास है, जैसे कोसी है, अब कोसी में अनु, जो दूसरे जिला में जो खर्चा कर रहे हैं उसके अनुकूल वहाँ पे ज़्यादा करना पड़ेगा।
वहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र ज़्यादा है, अब शहरी क्षेत्र में भी ज़्यादा पैसा खर्चा करना पड़ेगा, वहाँ पे रोड सड़क बिजली ज़्यादा फैसिलिटी देना है। तो सरकार के पास सब चीज़ का जानकारी होगा तब ना कोई बेहतर पॉलिसी बनाएगा। तो इसीलिए जाति का जनगणना होना चाहिए और जब ये होगा तो उसके लिए पॉलिसी बनाया जाएगा। जो कब दब, दबे कुचले लोग हैं, बाबा साहब ने हमको संविधान इसलिए बनाया ना कि आपको चिन्हित कर रहे हैं कि कौन लोग कितना पीछे रह गया, उसको आगे लाओ। आगे लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसके विशेष व्यवस्था देना है, विशेष खर्चा देना है। और भारत सरकार बहुत ऐसे योजना चलाते हैं, जैसे इंदिरा आवास है, तो मानते हैं कि जो गरीब है, एस सी एस टी में गरीब है, अति पिछड़ा में गरीब है, और जिसको लाल कार्ड है वो गरीब है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा घर मिलना चाहिए, महल वाले को नहीं मिलना चाहिए। आज राशन कार्ड मिल रहा है, राशन ही बट रहा है, तो उसमें रहना चाहिए कि किस कौन वर्ग को हम ज़्यादा से ज़्यादा दे रहे हैं, उससे अंदाज मिलेगा तो उस वर्ग के लिए एक अच्छा पॉलिसी बनाया जा सकता है, अच्छा रणनीति बनाया जाएगा। आज bihar में एक बड़ी संख्या में निषाद है, लेकिन उसके लिए कोई अपना पुश्तैनी बहुत बड़ा व्यवसाय नहीं है, मछली पालन जैसा ही है, और सभी सभी नदी तालाब सूखते जा रहा है और बहुत सारे लोग हैं बेरोजगार होते जा रहा है।
bihar में तो वाटर रिचार्ज की कई योजनाएं हैं।
सर कई है, लेकिन तो लेकिन वो ज़मीन पे नहीं उतर पा रहा है। बहुत सारा ज़मीन देखिएगा बंजर हो गया, वहाँ पे खेती हो रहा है और खेती लायक जहाँ नहीं है वहाँ पे सही सरकार औराहीकरण नहीं कर रहा है। हमारे पास जो तैंतीस हज़ार सरकार के पास तालाब है, उस पर दस हज़ार पे भी मछली पालन नहीं हो रहा। अब सरकार को सही आंकड़ा रहेगा तो सरकार उस पर पहल करेंगे, उस पर निर्णय लेंगे कि कैसे इसको आगे बढ़ाया जाए।
अगर केंद्र सरकार सही में जाति आधारित जनगणना करवा लेती है तो आप सपोर्ट करेंगे?
कोई भी सरकार कराए ना, हम सबके समर्थन में है। ये ये चीज़ तो देश हित में है ना, तो देश हित में और कोई आपके अगर आपके विरोध में है तो आपको क्या लेना देना, देश हित में काम करना चाहिए। और ये मुझे लगता है जनगणना देश हित में है, हमें हर चीज़ का हिसाब रखना चाहिए देश में, ठीक है। और वो इसमें कम से कम भाई देश जब आज़ाद नहीं हुआ था 1935 में जब हुआ है, अंग्रेज ने कराया है, अंग्रेज के ज़माना में जब हुआ, तुम आज़ाद भारत में आप कीजिए ना। वो आंकड़ा जब अंग्रेज लेके चलेगा, अंग्रेज सही से आप लोगों को नहीं बताएं क्या हुआ नहीं हुआ, आज प्रेजेंट में कराइए। है व्यवस्था, जनगणना करने का व्यवस्था है, हर दस साल में जनगणना करना है। ऐसे थोड़े सरकार, राज्य सरकार इतने सालों से खर्चा कर रहा है। अब उसी में क्या है, जाति आधारित कर देना है, उसी में आर्थिक आधारित कर देना है, ये सब चीज़ को सरकार के पास जान, जानकारी होना चाहिए।
एक सवाल है कि बिहटा में जिस तरह की कल घटना हुई उसके बाद लगातार सवाल ये उठ रहे हैं कि bihar में जो है वो यूपी मॉडल की ज़रूरत है। आप मानते हैं कि bihar को ज़रूरत है यूपी मॉडल की?
देखिए, यूपी सरकार अपने स्तर से अपना काम कर रहे, bihar सरकार अपने स्तर से bihar में अपना काम कर रहे। किसी को देखने की जरूरत नहीं, जो वहाँ यूपी में अच्छा होगा उसको ज़रूर bihar सरकार को ध्यान देना चाहिए, उस मॉडल को अपनाना चाहिए। जो bihar में अच्छा काम हो रहा है वो यूपी सरकार को अपनाना चाहिए। जो bihar में गलत, गलत हो रहा वो यूपी के सरकार को नहीं करना चाहिए, जो यूपी में गलत हो रहा उसको bihar सरकार को नहीं करना चाहिए। जैसे आप पुलिस कस्टडी में दिन दहाड़े किसी को भी कोई गोली मार दे रहा है, लॉ एंड ऑर्डर इतना खराब है, ये हमको bihar में नहीं चाहिए। यहाँ पे कोर्ट है, कानून है, व्यवस्था है और हमारे संविधान में कोर्ट में लिखा है सौ गुनहगार छूट जाए चलेगा, लेकिन एक बेगुनाह को सजा नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। तो हम ये ये विचारधारा से हैं, ठीक है। तो इसके लिए bihar का जो अपना मॉडल है वो मुझे लगता है सही है। रहा यूपी में भी कुछ सीखने के लिए मिलेगा तो हम तो कहते हैं कि भाई देश में कोई राज्य सरकार हो, राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, अच्छी पॉलिसी ला रहा है, अच्छे काम कर रहे हैं तो उसको एडॉप्ट करना चाहिए। जैसे मैं महाराष्ट्र में जब मैं गया था, जब मैं मंत्री था तो मैं महाराष्ट्र में गया, वहाँ पे मैंने देखा कि पाँच जिला में डेयरी सेक्टर में इतना बड़ा क्रांति है, इतना बड़ा काम हो रहा है कि पाँच जिला में सवा करोड़ लीटर रोज का दूध उत्पाद होता है और bihar में हमारे पास अड़तीस जिला में हम पंद्रह लाख सत्रह लाख लीटर दूध उत्पाद कर रहे हैं। तो हमने वहाँ पे पॉलिसी को देखा कि वहाँ के सरकार ने कितना फैसिलिटी दिया, क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है और कैसे इतना बड़ा काम हुआ। तो मैंने सारा चीज़ देखा कि वो शरद पवार जी का क्षेत्र है, वो उन्नीस सौ नब्बे के बाद लगातार खास करके पशुपालन पे बहुत बड़ा फोकस रखा, बहुत सारा ध्यान रखा, बहुत सारा सब्सिडी दिया, बहुत सारे फैक्ट्री को लगवाया, तो मेहनत किए, तो आज वहाँ पे सवा करोड़ लीटर रोज का दूध का उत्पादन हो रहा है और हमारे bihar में सिर्फ सत्रह लाख लीटर हो रहा है। तो हमने देखा कि वहाँ पे जो व्यवस्था है वो व्यवस्था को bihar में भी अडॉप्ट किया जाए।
यूपी में यूपी में आपकी पार्टी भी है, कई जिलों में है, अगर जिला स्तर पर कोई कार्यक्रम होता है तो आप जाइएगा? क्यों अब तो सुरक्षा बढ़ गई है लेकिन पर्याप्त है?
नहीं, निश्चित तौर पे यूपी bihar देश के कोई भी कोना हो, जाना है, काम करना है और सरकार इतना भी लाचार नहीं है। हाँ, लेकिन कुछ कुछ जगह पे अगर लाचारी दिख रहा तो वहाँ पे उनको काम करना चाहिए, ठीक है।
एक आखिरी सवाल है मेरा कि जब से आपकी सुरक्षा बढ़ी है, चाक चौराहे पर लोग ये कहते हैं कि 2024 में आप बीजेपी में चले जाइएगा।
आप
अब आप ही बताइए क्या है?
देखिए, ये सब पार्टी जो है चौराहे पे डिसीजन नहीं होता है।
नहीं, चौराहे पर नहीं, मतलब लोग कहते हैं कि सुरक्षा बढ़ी है, कहीं ना कहीं मेहरबान है, तो फिर Mukesh Sahani मन बना चुके हैं।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं आपके माध्यम से
हालांकि आप सासाराम में खूब हल्ला बोले थे आपने नरेंद्र मोदी पर।
ये आपके माध्यम से फिर मैं क्लियर कर रहा हूँ कि ये सुरक्षा जो है ये आईबी के रिपोर्ट के आधारित हमें मिला है, किसी का मेहरबानी नहीं है, ठीक है। और ये देश का जनता के पैसे का खर्चा हो रहा है, किसी पार्टी का, किसी पार्टी या किसी दल का खर्चा नहीं हो रहा है, ठीक है। हाँ, निश्चित तौर पे जो कोई पार्टी, जो पार्टी देश में सरकार चला रही है, उनका कर्तव्य और धर्म बनता है कि देश के हर एक नागरिक को सुरक्षा देना, और उसी में उनको एहसास हुआ कि सुरक्षा देना चाहिए तो उन्होंने दिया है, इसमें किसी का मेहरबानी नहीं है। और ये सब बिल्कुल ही ना सोचे, और समय आएगा तो आप लोग बीच में पत्ता खोलेंगे और इसके लिए भी समय है, अगले साल का इंतजार कीजिए, अगले साल निर्णय लेंगे।
तैयारी कितने सीटों पर आप फिलहाल अभी कर रहे हैं?
तैयारी संगठन है, पार्टी है, पूरे bihar राज्य के जितने भी सीट है उस पर तैयारी कर रहे हैं। जो झारखंड में हर सीट पे तैयारी कर रहे हैं, और उत्तर प्रदेश में हर सीट पे तैयारी कर रहे हैं। हमारे चाहने वाला भारत में जहाँ पे भी होगा वो उसको हम चाहेंगे वो हमारे साथ रहे, हमारे मिशन के साथ, हमारे विचार के साथ वो चले। तो हम तैयारी, हम लोकसभा है तो पूरे देश की बात है, तो देश लेवल पे हम लोग काम करेंगे।
मतलब तीन
फिशरमैन पूरे भारत में तीन राज्य में तो एक्टिव हम लोग काम कर रहे हैं,
हाँ, तीन राज्य में आपके कैंडिडेट उतरेंगे 2024।
तीन राज्य पे एक्टिव हम लोग काम कर रहे हैं। समय पे डिसीजन लेगा कि क्या करेंगे, कितना सीट पर लड़ेंगे, ठीक है।
लेकिन नहीं लगता है जैसे कि आप कह रहे हैं कि 2024 में ही बताइएगा, तो नहीं लगता कि आपकी जो सपोर्टर्स हैं, आपके जो वोटर हैं, आखिरी मोमेंट में अगर आप ये बताएंगे कि हम इनके साथ रहेंगे तो कहीं ना कहीं वो हाँ एडजस्ट ना कर पाए।
ऐसी बात नहीं है, जो हमारे साथ है, नहीं नहीं, ये एकदम गोपनीय होना चाहिए, अंतिम समय पे निर्णय लेना चाहिए और उनको तो वोट गिराने के रोज पता चलना चाहिए ना कि किन के साथ जाना है। और आप देखिएगा, आपको माहौल पच्चीस जुलाई के बाद आपको दिखने लगेगा हम किस ओर चल रहे हैं, ठीक है जी।
25 जुलाई। चलिए थे मुकेश सहनी जिन्होंने हमसे विस्तार से कई मुद्दों पर बातचीत की। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.